तो आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में आपको ध्यान इस चीज़ का रखना है, मैं इस वीडियो में क्या बताने वाला हूँ इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वीडियो को पूरा देखना है, इसके बिल्कुल भी नहीं करना है। टाइम निकाल के आप वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को पूरा देखें। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, लाइक के बाद आप कमेंट ज़रूर करना, कुछ भी कुछ आप कुछ ना कुछ ज़रूर आपको कुछ कमेंट करना है और वीडियो को पूरा बिल्कुल एंड तक देखना है। और वीडियो में बहुत सारी चीज़ें ऐसी बताई गई हैं जो आपकी छोटी से छोटी चीज़ को यदि आप ध्यान रखते हैं तो आपकी साउंड सर्विस बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। क्योंकि हम बड़ी बड़ी चीज़ों पर ध्यान देते हैं, बड़े बड़े एम्पलीफायर लेने, बड़े बड़े स्पीकर पर ध्यान देते हैं, लेकिन हम छोटी चीज़ जहाँ पे हमारी जो मेन चीज़ जिससे हमारा पूरा सिस्टम बज रहा है उस पर हम ध्यान ही नहीं देते हैं। तो वो आज क्या है, तो मैं आपके लिए मैं आपको बता दूँ कि जो हमारे पास जो speaker होते हैं और जिसमें जो क्वाइल वगैरह डलती है, तो मैं इसके बारे में आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि किस तरह की speaker में कौन सी क्वाइल डलती है। तो वीडियो पे आप पूरा बना रहिए, बिल्कुल वीडियो को एंड तक देखिए और कहीं भी आपको स्किप नहीं करना है और आप इसको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं है। ऐसा नहीं कि आपने क्लिक किया, थोड़ा देखा और बाहर भाग गए। तो मैं इसमें बहुत सारी मैंने इसके जो पॉइंट बताए हैं किस तरह से आपको किस speaker में कौन सी क्वाइल डलेगी, कितनी ओम की क्वाइल डलेगी, कौन speaker का क्या इम्पीडेंस होता है, तो इम्पीडेंस की अकॉर्डिंग यानी इम्पीडेंस के अनुसार ही उसमें हमें क्वाइल डलवानी होती है या डालनी होती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें तो आपका साउंड सर्विस बहुत ही अच्छा वर्क करेगा। तो इस चीज़ का हम आगे वीडियो में डिस्कस करते हैं, आप वीडियो पे पूरे बने रहिए। और जिन भाइयों ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की जो नॉलेजेबल वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। चलते हैं वीडियो पे, तो आगे हम उसको पूरा समझते हैं कि किस तरह का इसमें सिस्टम हमारा चलता है। आपने देखा होगा speaker जब नया आता है तो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, बहुत अच्छा बोलता है, लेकिन जब क्या होता है कि speaker एक बार जल जाता है, जैसे ही जल जाता है तो speaker को आपने चला के देखा होगा तो फिर उसकी क्वालिटी वैसी नहीं आती है। तो उसका मेन रीज़न आपने देखा होगा, तो उसका जो हम कह सकते हैं कुछ अधिकतर तो ये गलतियाँ करते हैं हम क्वाइल डालते समय या हमारे जो टेक्नीशियन से हम डलवाते हैं वो गलती करते हैं। और वो जानते तो हैं लेकिन गलती वो जानबूझ के करते हैं, क्योंकि उनके पास क्वाइल अवेलेबल नहीं होती है, उपलब्ध नहीं होने कारण से वो उसमें गलतियाँ कर देते हैं। क्योंकि वो चाहते हैं कि हमारा जो कस्टमर है वो हमारी दुकान से ना भागे, इसका से जो आगे हो तो हो, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। आपको speaker बजा के दे देंगे, वो चला जाएगा वो कस्टमर वहाँ से। तो इस तरह से अपना काम तो उसने कर लिया, लेकिन उसने आपका काम पूरा बिगाड़ दिया। जैसे आप कहीं सॉन्ग वगैरह प्ले करते हैं या जैसे कोई शादी ब्याह फंक्शन में एक दो साउंड लगा के, चार साउंड लगा के और रख के कहीं पे चलाते हैं, तो वहाँ पे आप सॉन्ग प्ले करते हैं तो उसमें तो आपकी ये चलती रहेगी, लेकिन लाइव प्रोग्राम में आपका बिल्कुल भी ये चलने वाला नहीं है। चलेगा लेकिन आपको क्वालिटी उतना अच्छा बेस और उसका जो ट्रैवल वगैरह है और मिड वगैरह है उतने से अच्छे से क्लियर नहीं आएगी, वही लाइव प्रोग्राम में आपका speaker फेल कर देगा।
तो मैं आपको इसके लिए कि आपकी एक दमदार क्वालिटी बनी रहे, शानदार आपकी क्वालिटी आए, और आप चाहे लाइव में लगाएं और चाहे सॉन्ग प्ले में लगाएं, उस सॉन्ग प्ले में भी अंतर पड़ता है कि सॉन्ग प्ले में भी, लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है, हमें समझ में नहीं आता है अंतर। वो लाइव में बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाता है कि कुछ ना कुछ इसमें कचरा मिला दिया गया है, हमारा जो speaker है वो अच्छे से आवाज़ नहीं दे रहा है। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि जैसे आहूजा का आप लोग जो एस आर एक्स दो सौ पचास डी एक्स एम जो चलाते हैं, उसमें हमें आपको बता दूं कि उसमें 8 ओम का क्वाइल नहीं डलता है। जिन भाइयों को पता नहीं है उनके लिए है ये वीडियो कि उनको पता नहीं है कि इसमें कौन सी क्वाइल डलती है, तो 8 ओम का क्वाइल उसमें कभी नहीं डलता है। उसमें देख लीजिए 16 ओम का क्वाइल डलता है और ये 16 ओम का बहुत ही कम मिलता है, तो इसलिए इसका गलत यूज़ कर देते हैं। और देख लीजिए 16 ओम लिखा है, आपको दिख रहा होगा शायद। तो ये जो क्वाइल है ये हमारी क्वाइल इसमें डलती है, वो बहुत ही शानदार फिर वर्क आपका 250 डी एक्स एम है जो वर्क करेगा आहूजा का। और यदि उसमें आप 8 ओम की क्वाइल डाल देंगे तो आपका speaker का समझ लीजिए कचरा हो जाएगा, फिर आपको वो क्वालिटी कभी मिलने वाली नहीं है। दूसरी चीज़ हम आपको बताते हैं कि ये जो हमारे पास आप क्वाइल दिख रहे हैं, ये इसमें 8 ओम की क्वाइल है। जो हमारा आहूजा का एस आर एक्स 440 होता है उसमें हम इस 8 ओम का यूज कर देते हैं। कुछ भाई देखिए एट, 8 ओम का यूज़ कर देते हैं, वो सभी जो हमारे टेक्नीशियन होते हैं वो भी इसी तरह से गलती करते हैं और डाल देते हैं, क्योंकि उनके पास अवेलेबल नहीं होती, तो 8 ओम की डाल देते हैं, तब लाइव में हमको speaker में प्रॉब्लम आ जाती है। उसमें मैं आपको बताता हूँ कौन सी क्वाइल डालना है, तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ क्लियर बिल्कुल। देखिए यहाँ पे आप पढ़ लें, पढ़ लेंगे इसको कि इसमें 16 ओम लिखा है, देख लीजिए ध्यान से 16 ओम लिखाई दिखाई दे रहा है, तो इसमें 16 ओम का क्वाइल डलेगा, यानी जो speaker 16 ओम का होता है, जैसे आहूजा का 250 डी एक्स एम, इसमें 16 ओम का क्वाइल डलता है, एस आर एक्स 440 आहूजा का, इसमें 16 ओम का क्वाइल डलता है, और एस आर एक्स 500 आहूजा का, इसमें भी 16 ओम का क्वाइल डलता है। और अगर आप इसमें 8 ओम का क्वाइल किसी भी टेक्नीशियन से इसमें डलवा देंगे और फिर आप इस पेयर को चला के देखना तो आपकी क्वालिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, और आप इसमें जो बेस निकलना चाहिए, जो दमदार क्वालिटी निकलना चाहिए, वो सब गायब हो जाएगी। और फिर कहते हैं कि हमारी speaker में बेस नहीं आ रहा, अच्छे से ट्रेबल नहीं आ रहा, मशीनों को अपने कहते हैं मशीनों में हमारी प्रॉब्लम है, मिक्सर में प्रॉब्लम है, तो वो सारी प्रॉब्लम्स हमको speaker के साथ उल्टा सीधा करवाने से हो जाती है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें speaker में जो भी अच्छी बेस्ट क्वालिटी होती है और जो भी उसकी हमें क्वालिटी इसमें यूज करना चाहिए।
तो वही डालें। जिसमें 8 ओम की क्वाइल डलती है उसमें 8 ओम की डालिए आप, और जिसमें 16 ओम की डलती है 16। अगर मान लीजिए 8 ओम वाले 16 ओम वाले स्पीकर में और आपने 8 ओम की क्वाइल डलवा दी सभी में, तो अब देखिए फिर आप उसको इम्पीडेंस कराएंगे कि इसका इम्पीडेंस कितना ओम हो रहा है। तो आपने तो स्पीकर बिगड़वा दिया, अब क्या का इम्पीडेंस आपका, तो स्पीकर बिगड़ा, स्पीकर को बिगड़वाइए नहीं, तब आप उसका क्लियर इम्पीडेंस बनेगा, तब आपका क्लियर एम्पलीफायर पे लगेगा कि इसका कितना इम्पीडेंस बना है, तो किस हिसाब से लगेगा। मान लो आप उनके पास एस आर एक्स 440 है, वो जल गया था, तो उसमें 16 ओम का क्वाइल होता है, वो टेक्नीशियन ने उसमें 8 ओम का क्वाइल डाल दिया, और जब 8 ओम का उसमें क्वाइल डाल दिया तब तो उसका कचरा ही हो गया। अब आप उसका इम्पीडेंस बना के वो कहाँ एम्पलीफायर में लगाएंगे, ये तो आपका जो कॉम्बिनेशन है वो ख़राब हो गया। तो इस तरह से आपको कॉम्बिनेशन ख़राब नहीं करना है। जो भी इसको जो 8 ओम का स्पीकर होता है तो 8 ओम की क्वाइल आती है, जो 16 ओम का होता है वो 16 ओम की आती है। वो अधिकतर जितने भी टेक्नीशियन जो सुधारने वाले होते हैं वो 8 ओम की क्वाइल का ही यूज कर देते हैं, चाहे 16 ओम का, क्योंकि 8 ओम की ज़्यादातर स्पीकर 8 ओम के आते हैं, तो इसलिए वो 8 ओम की ही उनके पास ज़्यादा क्वाइल होती है और वही वो उसका यूज उसमें कर देते हैं। तो अधिकतर स्पीकर जो हमारे हैं 8 ओम के आते हैं, लेकिन आहूजा के स्पीकर के साथ ये होता है कि 16 ओम के इसके कुछ पेयर आते हैं, कुछ 4 ओम के भी इसके आते हैं, तो उसमें 4 ओम ही डलवाना चाहिए। जिसमें 8 ओम है उसमें 8 ओम ही डलवाना चाहिए, और जो 16 ओम का है उसमें 16 ओम ही डलवाना चाहिए। हमको स्पीकर के ऊपर लिखा होता है कि कितने ओम का है, तो उतने ओम का स्पीकर उसमें आप उसने जितने ओम का स्पीकर है तो उसमें उतनी ओम की उसमें क्वाइल आप डलवाएंगे तो बहुत ही बेस्ट इसका परफॉर्मेंस रहेगा, बहुत ही शानदार क्वालिटी आपको मिलेगी और इस तरह से आपका सिस्टम बहुत अच्छे से चलेगा। तो इसका चीज़ का आपको ध्यान रखते हुए आपको वर्क अपने स्पीकर में करवाना है। और जो भाई हमारे चैनल पे अभी नए हैं या जो हमारे इस विडियो को देख रहे हैं, इससे आपको कुछ भी अगर नॉलेज मिला हो तो विडियो को लाइक ज़रूर करिए, विडियो को आप शेयर करिए और कमेंट करिए। तो कमेंट आपको ज़रूर करना है, कुछ ना कुछ कमेंट कर दिया करो। कमेंट करने से आप जानते ही हैं कि जो जितने भी चैनल पे जो कमेंट आते हैं, अब अच्छी करें बुरी करें, तो मुझे भी उससे उसका जवाब देने में बड़ी खुशी होती है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, किसी भी चीज़ के बारे में आप पूछें तो कमेंट आप ज़रूर करना, चाहे कुछ भी आप थोड़ा भी लिखें लेकिन लिखना। और तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।